आकास InfoDeck Video Tutorials, मैं आकास पड़ यार, आ वीडियो निंदर हूं iOS 10 Xcode 8 जे छे, जैने इंदर के भी ते बेजिक प्रोग्रामिंग करूं, के भी ते एन टेक्स वोक्स नी वैल्लियू फैल्च करवी, ए बताईस, तो अहिंदर मैं एक Xcode जे एडिटर, IDE, we can say Integrated Development Environment, जे iPhone एप्ल जे लेटेस्ट वर्जन चे तो यहां हूं फर्स्ट जे चे, create new Xcode प्रोजेक्ट पर क्लिक करीज, और ने नेक्स स्क्रीन माँ टेंप्लेट सेलेक्शन ना उप्सन हाँ से, कि जे माँ सिंगल वीव अप्लिकेशन, गेम, मास्टर डिटेल, पेद बेस गनावदा उप्सन और नेक्स बटन, इन नेक्स बटन इप्रोड़क्ट नेम, टीम, और अरिजन नेम, इडिटिफायर, बंडल इडिफायर, यहां स्विफ्ट लेंगवज उद्व सेलेक्ट कराईँ चे, तो पहला अपने यहां एड़ करीशो प्रोड़क्ट नेम चाँ टेस्टिंग चे तो नन पन तम्हें राखी सको चो, यहां और यहां पास करी सको चो, और अगर अगरे चेंज करूए तो अपन करी सको चो, अने बंडल आइडिंटिफायर, यहां ऑटमाटिकली तमारी और यहां आप्लिकेशन नेम जोड़क्ट था यहां, अने लेंगवज, आजे वीडियो ट यहां आपने यूज करी सो कहीते आनू डेमोस्ट्रेशन करू अत्यर आपने नेक्स्ट बटन पर क्लिक करी सो अने आपने डेस्टिनेशन जोड़क्राम तो हूँ सेलेक्ट करीस डेक्स्टॉप और क्रियेट बटन पर क्लिक करीस तो यहां एक सिंगल अप्लिकेशन के left hand side जे मारी file directory जे छे ये बुदा अवेलेबल छे देन default app delegate view control dot swift main storyboard जे आपने designing करवानु छे तो वह यहीं पर click करीश औने तमारे वीजाई settings जोईता होई application तो तमारे यहाँ उपर click कर सो एले application ना setting जे माँ थी तमारू एपनु development deployment target जे छे एवन तमारे application कोई जुना मोबेल माँ चला भी होई तो तम्हें deployment target भी चेंज करी सो को और लेंस्केप और लेंस्केप लेफ्ट और राइट नो भी option यहाँ पे लो जे छे और बिजा गणावदा option छे कि तमार आइकन्स क्रिएट करवाना छे लांच जे छे के button पर click करवा थी text fill नी value एक लेबल कंट्रोल मां के इतर डिस्पले करवी एच होई तो अहिए एक मारो view controller जे छे चे बाड़ फोल्ड एक आवचे view controller विव कंट्रोलर नी इंदर तमारे अगरानी size चेंज कर भी हुआ तो Xcode 8 जैने अंदर option अवेलेबल छे कि तमारे designing चेंज करू हुआ पहला हुआतू के घणा बदा अलग-अलग devices मां तमारे रन करू हुआ तो अहिए तमारे एक एक करीन application नी अंदर चेंज करू पड़तु तो अहिए हूं जे डिवाइस से हूं सेलेक कर अने आप्लिकेशन ने रन पर क्लिक करीश तो आप ब्लैंक जे डिजाइनिंग जे चेंज ए अखुए एक सिम्यूलेटर ओपन थासे और यह सिम्यूलेटर ने इंदर आप पोग्राम रन थासे आ एकला माटे मैं त्यारी ओपन करूँ बेकाज आप वन त्यू मिनिट्स लेसर लोड करवामा यह मिनिमाइस करी दाऊ चू त्यां सुधी आपड़े यहां घणावदा यूए कंट्रो करीज लेबल नहीं घणिवदी प्रॉपरडिस चाह तो एना माटे और यहां प्रॉपर्टी जही तद मैं जो इसको यहां लेबल ने प्लेंटेक्स सिम्यूलेटर जोड साहिए अपने मिनिमाइस करी देए पहला और यहां प्रॉपरडिस आपने लेबल के वैलकम चू आई dOS 10 swift 3 by akas.padiya के जो में एंटर करूँ तो आज एस टेक्स चे लेबल नहीं आई गया और आपने ने विजीबल नथी लाइन पटाए साइज दे चे एचे चेंज करी अवे आ पोग्राम नहीं दे लेबल अग्यू अने शिम्यूलेटर जेचे पहला लोड थाईग तो यहां अगया आउटपुड नथी आयो तो आगें तो मैं इन एक लिपा क्लिक करो तो फरीदी तामारी एपलिकेस ने बिल्ड कर से अनने बिल्ड जेवी सक्सेस था से एकले शिम्यूलेटर नी अंदर तमने प्रोग्राम देखा से अब आज आज एक लेबल अच्छे लेबल कंट यहां हुँ एक सिम्पल लेबल लेज अने एनी वेल्ली जेछे है है हैलो मुकी देख ग्रीट ओके नव टेक वन न्यू टेक्स फिल टेक्स फिल जरे भी यूजर पासे थी वेल्ली लेवी हुए एना माटे यूस थाये चे तो आटे टेक्स फिल जेछे एने थोड़ीक आप टेक्स फिल नी अंदर अप्ने प्लेस फोलडर मुख हुआ है तो प्लेस फोलडर हे जरेवी यूजर ने प्रॉम्ट कर से के एंटर नेम अन्य आपके लाच है कि तम्हारे बोडर चेंज कर ये बोडर स्टाइल तो तम्हें इपन चेंज करें से को हो फॉंट नी इपन प्रापरडी समें चेंज करें से को यो पन्हां बेजिक अप्लिकेस नडेमो अशे थिस नॉर्मल यूज गरें सूँ एन बटन click me okay and अवे आप बटन ने टेक्स बोक्स अने लेबल जे चे वह ने क्लिक करीज अब आप अप्लिकेशन बिल्ड करीज इतले जस्ट एक टेक्स बोक्स नी इंदर जी आतू आरे उने की प्राम्ट श्रेक टेक्स बोक्स बोक्स हां कहावर ne पतार तम्हा जी अर्व की बोडिकेशन बीवैल्योकर यंदर रानल लेबल बटनत उतले से कुछ यह लेबल लिगल आप अल्टल और आउक एष़ों डेक्स ज्मगोगयोच तो न मेल्राए आप बनने ओप्शन जेचे हैं यहां बन करीड़ी जेती स्पेस मली जेचे अने वैंड डायग्राम जेचे जहने आसिस्टन एडिटर के वाए कि जहने इंदर आपने कोडिंग करानु रहे से अपने बद्धुच कोडिंग पहला एक व्यू कंट्रोलर डॉर स्विफ्ट जहन आसिस्टन एडिटर नी अंदर पहला एना आईबी इंटर्फेस बिल्डर आईबी आउटलेट्स जेने क्रियेट करवा पड़ से के जरे भी तमारे कोई कंट्रोल्स हुआ यूस करवा हुआ पोग्रामिंग इंदर तो तो यहां पहलों लेबल जेचे टेक्स फिल्ड जेने एने क्रियेट करूँ हुआ तो कंट्रोल की तमारा कीबोर नी इंदर कंट्रोल की प्रेस करो होल्ड करी राखो अन्ने माउस थी तमें जस्ट ड्राग और ड्रॉप करो इतल्या पूछ से क्यों टाइपनू कनेक्सन राखवुँ जे तो एक कनेक्सन नी अंदर आउटलेट नेम तो माई लेबल अने टाइपने अन्दर यूआई लेबल और कनेक्ट यह एक माई लेबल जे छे एनू आई भी आउटलेट क्रेट थे यू इवी जिते टेक्स फिल तो एने भी कंट्रोल होल्ड करो अने ड्राग और ड्रॉप माई क्लिक इवेंट यह पर में तो कि यह तो आपने अने अन यह इन्दर अगें कनेक्ट तो आखिया एक एक्सन आई गई तो निदे तमें कोडिंग तवाज ये भी लखान वे क्लिक्क एट ऊपर तो यह लखी सको जो तो यह लखी सके मैं label.txt नहीं प्रॉप लेबल नहीं रहे है वैल्यू चेंज कर भी है पन जे textbox नहीं थे तो my textbox.txt and now run this program ok just type acast and click on click me तो अब value जे उपर आती जे लेबल नी by default hello a change थे गई और वैल्यू जे तम्हें एंटर खरीती ये तमने प्रिंट कर से तो आएक simple demo छे कि जे मा टेक्स फिल्ड नहीं बटन नी click event पर आपने label नी properties लेबल नी value चेंज करिए जा अने बीजू के तमारे आनी इंदर size तमारे decrease कर भी होए जे screen नी तम्हें आने 50-33 percentage जे simulator नी size से तम्हें चेंज करी सको जो और बीजू तमारे home की प्रेस कर सो या hardware नी इंदर home की आपसो तो अर्टमादेगली ये home पर जतू रहसा है या गणिवधी application जे demonstration कराता है एक्जांपल से लस तम्हें आखु आखु आइफोन नी simulator जे छे चेक आखु खो ने लास्टमा विडेस simulator तो जेविए याए application माजो के के वी एक टेक्सफिल नी वैल्यू एक लेबल मा सोकर भी झाहिए किbroगा वालुटरी वालुटरी तो पूल्टार अकासेच के ट्रहिए कि एकासेच कोधिया... झाल झाल